Hello everyone, welcome to India jobs hub. So friends, nursing की एक और ज़बरदस्त वैकेंसी के साथ हम यहाँ पर आ चुके हैं। बहुत ही ज़बरदस्त वैकेंसी यहाँ पर रहने वाली है। nhm की तरफ से ये वैकेंसी यहाँ पर जारी कर दी गई है। नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुका है, जिसमें कि स्टाफ नर्स की वैकेंसी है, फिजियोथेरेपिस्ट की वैकेंसी है और भी यहाँ पर जो है ऑडियोलॉजिस्ट की वैकेंसी है, साइकोलॉजिस्ट की वैकेंसी है और भी यहाँ पर जो है कई पद रहने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, बहुत ही ज़बरदस्त नोटिफिकेशन है, बहुत ही अच्छी वैकेंसी यहाँ पर आ चुकी है। तो फ्रेंड्स, पूरी नोटिफिकेशन को हम यहाँ पर इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, जिसमें आपको बताएंगे कि नोटिफिकेशन कहाँ से जारी की गई है, नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पर कितनी है और जो है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपका क्या रहेगा, एज क्या मांगी गई है, आवेदन कैसे करना है, एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ से फिल करना है, फीस वगैरह क्या रहेगी, इन सब की जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल के आइकन को प्रेस करके ऑल के नोटिफिकेशन को क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे हमारे द्वारा अपलोड के लिए कोई भी नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। और ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम, हमारे टेलीग्राम जो चैनल है उस पर मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, telegram group को ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में telegram group का लिंक दे दिया गया है, वहाँ पे व्हाट्सएप ग्रुप का भी लिंक मिल जाएगा आपको। तो दोनों पे आपको यहाँ पर जो है अगर ऐड होना चाहते हैं तो वहाँ से आप ऐड हो सकते हैं और वहाँ से पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, पूरी नोटिफिकेशन यहाँ पे हम कवर करने वाले हैं, तो लास्ट वीडियो को लास्ट तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलते हैं फ्रेंड्स ऑफिशियल अपडेट की तरफ। तो सबसे पहले देखते हैं नोटिफिकेशन कहाँ से जारी की गई है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर दिया गया है महात्मा गांधी स्मृति चिकित्सा महाविद्यालय इंदौर, यानी कि महात्मा गांधी स्मृति चिकित्सा महाविद्यालय इंदौर की तरफ से नोटिफिकेशन जारी की गई। विज्ञापन यहाँ पे जारी कर दिया गया है। nhm के थ्रू यह वैकेंसी फिल की जाएंगी। nhm के अंडर में वैकेंसी है। नोटिफिकेशन डेट आप देख सकते हैं और ये नोटिफिकेशन नंबर, विज्ञापन संख्या यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले नोटिफिकेशन हम जो विज्ञापन जारी किया गया उसकी नोटिफिक वो रीड करते हैं। यहाँ पे दिया गया है राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन मध्य प्रदेश के भोपाल के पत्र क्रमांक संख्या इतना, डेट 28/7/2020 के द्वारा दिए गए निर्देशानुसार राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत संविदा आधार पर महात्मा गांधी स्मृति चिकित्सा महाविद्यालय के अधीन nhm द्वारा संचालित विभिन्न इकाइयों के अंतर्गत निम्नानुसार रिक्त पदों की पूर्ति के लिए आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो है राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत जो है आपकी यहाँ पे वैकेंसी रहने वाली है, कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी यहाँ पर रहने वाली है। तो संविदा के आधार पर वैकेंसी रहेंगी और कहाँ पे वैकेंसी है, महात्मा गांधी स्मृति चिकित्सा महाविद्यालय इंदौर में ये वैकेंसी रहने वाली है। nhm की जो विभिन्न इकाइयाँ हैं उसके अंतर्गत ये वैकेंसी रहने वाली हैं और आप लोगों से आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। और लास्ट डेट इसकी क्या रखी गई है आप यहाँ पे देख सकते हैं, आवेदन की अंतिम तिथि पच्चीस दो दो हज़ार बाईस यानी कि पच्चीस फरवरी तक आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। पच्चीस फरवरी आपकी लास्ट डेट यहाँ पर रहने वाली है। तो जिन भी कैंडिडेट्स को यहाँ पे अप्लाई करना है, जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट आपको यहाँ पे बता दी गई पच्चीस फरवरी दो हज़ार बाईस। अब हम यहाँ पर बढ़ चलते हैं सीधा वैकेंसी टेबल की ओर। तो यहाँ पे सबसे पहले आप देख सकते हैं दिया गया है टेबल यहाँ पे दे दी गई है, वैकेंसी टेबल यहाँ पर आपको मिल जाएगी, जिसमें आप देख सकते हैं पहले क्रम संख्या, फिर संचालित इकाई, इकाई का नाम दे दिया गया, पद का नाम क्या है, पदों की संख्या और श्रेणी कितनी है, शैक्षणिक योग्यता क्या रहेगी और आपको सैलरी कितनी मिलने वाली, इसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दे दी गई है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले यहाँ पे जो है नंबर एक पे देख सकते हैं इकाई कौन सी, S N C U R I C Indore में जो है स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए जो है यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी आप देख सकते हैं तीस रहने वाले, तीस पद यहाँ पर रहने वाले हैं, जिसमें कि आप देख सकते हैं यू आर में नौ पोस्ट हैं, एस सी में चार पद हैं, एस टी में छः पद हैं, ओ बी सी में आठ पद हैं और ई डब्ल्यू एस में तीन पद, टोटल जो है तीस पद जो है स्टाफ नर्स के रहने वाले हैं। तो ज़बरदस्त ये वैकेंसी स्टाफ नर्स की रहने वाली है। और क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वालिफिकेशन आपका बी एस सी नर्सिंग है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, जी एन एम है तो भी आप अप्लाई अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आप पी बी बी एस सी है, एम एस सी तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और सैलरी आप यहाँ पे देख सकते हैं बीस हज़ार रुपये पर मंथ आपकी सैलरी रखी गई है। अच्छी सैलरी भी है यहाँ पर। साथ में आप देख सकते हैं बी एस सी नर्सिंग और जी एन एम कैंडिडेट जो भी है यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ यहाँ पे जो सेकंड नंबर पर देख सकते हैं फिजियोथेरेपिस्ट की पोस्ट है, आर ई आई सी के अंतर्गत यहाँ पे देख सकते हैं एक पोस्ट है you are category के अंतर्गत। बी पी टी या bachelor in occupational therapy any of the above दोनों में से कोई एक कोर्स आपके पास है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। सैलरी भी आप देख सकते हैं ज़बरदस्त सैलरी पच्चीस हज़ार रुपये इसकी सैलरी यहाँ पर रहने वाली है। फिर यहाँ पे देख सकते हैं ऑडियोलॉजिस्ट की पोस्ट है, R I R E I C programme के अंतर्गत, इकाई के अंतर्गत ऑडियोलॉजिस्ट की पोस्ट है, एक वैकेंसी है यू आर की। तो इसमें आपके पास bachelor in audio speech language का डिप्लोमा है, पैथोलॉजी या फिर B S C speech and hearing special, B Ed audiology special, diploma in hearing language and speech D L H S है, या फिर डिप्लोमा है audiology and speech N A of the web, किस इनमें से कोई एक, तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बीस हज़ार रुपये इसकी भी सैलरी रहने वाली है। तो ज़बरदस्त यहाँ पर वैकेंसी भी है, ज़बरदस्त सैलरी यहाँ पर रहने वाली है। और साइकोलॉजिस्ट की यहाँ पर एक वैकेंसी यहाँ पर दे सकते हैं आर ई आई सी प्रोग्राम के अंतर्गत, ग्रेजुएशन है अगर आपका क्लिनिकल साइकोलॉजी में, मास्टर इन क्लिनिकल साइकोलॉजी है, इन दोनों में से कोई एक, तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बीस हज़ार रुपये इसकी सैलरी भी यहाँ पर रहने वाली है। तो स्टाफ नर्स की ज़बरदस्त वैकेंसी है, उसके साथ साथ यहाँ पर सभी पदों के लिए एक एक वैकेंसी यहाँ पर जारी की गई है। R E C R E I C programme के अंतर्गत ही आप देख सकते हैं स्पेशल एजुकेटर की एक वैकेंसी है। तो यहाँ पे आपके पास qualification special B Ed with diploma in mental retardation अगर है आप तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और पंद्रह हज़ार रुपये आपके यहाँ पर सैलरी रखी गई है। फिर यहाँ पे सोशल वर्कर की एक पोस्ट है, यहाँ पे देख सकते हैं अनरिजर्व में एम एस डब्ल्यू है, एम ए सोशोलॉजी से है या एम ए सोशल साइंस से है, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बारह हज़ार रुपये आपकी यहाँ पर सैलरी रखी गई है। और साथ ही में यहाँ पे आप देख सकते हैं एक पद जो है यहाँ पर C L M C M G M में है जो है C L M C M manager की पोस्ट है। यहाँ पर देख सकते हैं स्वीकृत मानव संसाधन के अंतर्गत। तो यहाँ पर एक पोस्ट you are के master degree in public health या हॉस्पिटल मैनेजमेंट या न्यूट्रिशन में है, तो भी आप यहाँ पर तो अप्लाई कर सकते हो। पच्चीस हज़ार रुपये इसकी सैलरी रखी गई है। टोटल टोटल यहाँ पे आप देख सकते हैं तीस पद जो है स्टाफ नर्स के हैं। उसके अलावा यहाँ पर देख सकते हैं छः पद जो है और यानी कि टोटल जो है थर्टी सिक्स पदों के लिए जो है यहाँ पर वैकेंसीज की नोटिफिकेशन आ चुकी है। थर्टी सिक्स पोस्ट यहाँ पर रहने वाली है। नंबर ऑफ वैकेंसीज आप देख सकते हैं थर्टी सिक्स यहाँ पर जारी कर दी गई है। एनएचएम के थ्रू ये वैकेंसी है और ज़बरदस्त ये वैकेंसी आपके लिए रहने वाली है। अब आगे इंस्ट्रक्शन दे दिए गए हैं, इसको आप रीड कर सकते हैं। दिया गया है उपरोक्त पूर्णतः अस्थायी नियुक्त राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के नियमों एवं निर्देशों के अधीन रहेंगी। अन्य जानकारी एवं आवेदन का प्रारूप, निर्धारित शुल्क आदि के लिए संस्था की website W W dot M G M M C dot Indore dot in पर अवलोकन किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने बताया कि नोटिफिकेशन आपको इस ऑफिशियल वेबसाइट से मिल जाएगी। M G M M C Indore dot in पर आपको अवलोकन किया जा सकता है। तो यहाँ से आपको नोटिफिकेशन ये मिल जाएगी। अब आगे देख सकते हैं आवेदन प्राप्त करने की अंतिम तिथि आपको बता दी गई है पच्चीस दो दो हज़ार बाईस को शाम पाँच बजे तक प्राप्त होना चाहिए। तो यहाँ पे दिया गया स्वशासी चिकित्सा महाविद्यालय इंदौर में आवेदन पत्र पच्चीस दो यानी कि पच्चीस फरवरी दो हज़ार बाईस को शाम के पाँच बजे तक जो है प्राप्त हो जाना चाहिए। आवेदन पत्र जो है डाक द्वारा या व्यक्तिगत रूप से कार्यालय में जमा कराया जा सकते हैं। किसी भी स्थिति में निर्धारित तिथि एवं समय के पश्चात प्राप्त होने वाले आवेदनों पर विचार नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पर जो आवेदन आपको यहाँ से प्रिंट कर लेना है, आपको फॉर्मेट अभी नीचे दे दिया जाएगा, उसमें आपको फॉर्मेट मिल जाए वो आपको डाउनलोड कर लेना। उसमें आपको अपना सारा डॉक्यूमेंट लगा के और सारी चीज़ें आपको फिल करके जो है आप डाक द्वारा चाहे स्पीड पोस्ट करें आप, या फिर आप रजिस्टर्ड डाक से भेजें, या फिर आप जो है सेल्फ जाके वहाँ पर ऑफिस कार्यालय में सबमिट कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे आवेदन का प्रारूप दे दिया गया है। ऊपर दिया गया राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अधीन नवजात शिशु गहन चिकित्सा इकाई एस एन सी यू एवं C L M C M G M हेतु आवेदन पत्र। तो इसमें आप देख सकते हैं सभी पदों के लिए एक ही आवेदन है, जिसमें जिस पद का नाम, जिस पद के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उसका नाम यहाँ पर आपको लिखना है। इसमें देख सकते हैं staff nurse, physiotherapist, audiologist, psychologist, special educator, social worker एवं C L M C L M C manager के रिक्त पदों पर संविदा हेतु नियुक्त आवेदन पत्र। और लास्ट डेट यहाँ पर भी आपको बताई पच्चीस दो दो हज़ार बाईस है। तो यहाँ पर जिस पद के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उसका नाम यहाँ पर आपको लिख सकते हैं। यहाँ पे आपको इसका नाम लिख डाल देना है यहाँ पर कि आप स्टाफ नर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं या किस पद के लिए अप्लाई कर रहे हैं, और यहाँ पर आपको डेट फिल करनी है किस डेट में आपको ये फॉर्म फिल किया। फिर यहाँ पर अपना फ़ोटो लगाएंगे, फ़ोटो लगाकर आपको यहाँ पर जो है सारी डिटेल आपको फिल करनी है। अब आवेदन शुल्क कितना रहेगा आप देख सकते हैं। आवेदन शुल्क की बात करें तो यहाँ पे आवेदन शुल्क के बारे में डिटेल मिल जाएगी आपको। यहाँ पर दे दिया गया है कि अनारक्षित श्रेणी के उम्मीदवारों के लिए पाँच सौ रुपये तथा आरक्षित श्रेणी जिसमें कि अन्य जात, अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजात, अन्य पिछड़ा वर्ग और ई डब्ल्यू एस के लिए यहाँ पर तीन सौ रुपये फीस रहने वाली है। यानी कि you are के लिए पाँच सौ रुपये, you are category के लिए पाँच सौ और अन्य जो कैटेगरी है उनके लिए तीन सौ रुपये यहाँ पर फीस रहने वाली है। और अन्य पदों है जो अनारक्षित श्रेणी के उम्मीदवार हैं उनसे रुपीज़ पाँच सौ रुपये जो है यहाँ पर जो है आवेदन शुल्क लिया जाएगा। और आवेदन शुल्क यहाँ पर आप देख सकते हैं आरटीजीएस के माध्यम से यहाँ कर सकते हैं। RTGS State Bank of India MYH campus Indore को करना है। आईएफएससी कोड आपको यहाँ पे दे दिया गया है, आप देख सकते हैं आईएफएससी कोड यहाँ पे दिया गया है और सारी चीज़ें यहाँ पे अकाउंट नंबर डिटेल दे दिया गया है और MGM college autonomous society Indore के नाम से आपको जमा कर रसीद संलग्न है। तो इस नाम से आपको जो है आरटीजीएस करना है और इसकी रसीद आपको आवेदन पत्र के साथ लगानी है। तो ये आवेदन प्रारूप है, आवेदन प्रारूप के साथ सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे फिल करनी है। उसके साथ साथ यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट्स आपसे मांगे गए हैं वो यहाँ पर आप आपको लगाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जन्मतिथि के लिए कक्षा दस की लगानी है, जाति प्रमाण पत्र लगानी है, स्थानीय निवास लगाना, आधार कार्ड लगाना, विज्ञप्ति के अनुसार शैक्षणिक योग्यता जो भी होगी उस यानी कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन वो सभी लगाना है, आपका एक्सपीरियंस है तो लगाना है, सारी चीज़ें आपको लगानी है, रजिस्ट्रेशन लगाना है, बैंक में जमा किए गए आरटीजीएस की रसीद आपको लगानी है और अन्य प्रमाण पत्र यहाँ पर लगा के आपको ये फॉर्म फिल करके जो है चाहे आप स्पीड पोस्ट से भेजें, स्पीड पोस्ट कर सकते हैं, रजिस्टर्ड डाक से भेज सकते हैं, रजिस्टर्ड पोस्ट से भेज सकते हैं या फिर आप सेल्फ जाके वहाँ पर ऑफिस में जमा कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स बहुत ही ज़बरदस्त नोटिफिकेशन यहाँ पर आ चुकी है। स्टाफ नर्स की बहुत ही ज़बरदस्त ये वैकेंसी आप लोगों के लिए रहने वाली है और भी अन्य पदों के लिए ज़बरदस्त वैकेंसी है, एनएचएम की ये वैकेंसी है। तो फ्रेंड्स जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पर जल्द से जल्द अप्लाई करना स्टार्ट कर दें। आवेदन की लास्ट डेट एक बार मैं फिर से यहाँ पर बता दूँ, पच्चीस फरवरी तक आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। तो ज़बरदस्त वैकेंसी है, तो जल्दी से जल्दी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। जय हिंद, जय भारत।